पिछले एपिसोड में आपने देखा कि रोहन को डिफीट करने के बाद आइस थर्ड राण में प्रोचीट कर जाता है जहांपर 35 पोकी मोन ट्रेंस होने वाले थे बाकी बच्ची भी बैस को दिखकर आश को रियलाईज होता है कि यहांगे पोकी मोन ट्रेंस बहुत ही जदा स्मार्ट है और काफी जदा यूनिक स्ट्राटिजीस का यूज़ कर रहे है वेल अब थर्ड राण के मैच अप सनाव सोजाते हैं और आश ये जानकर सप्राइज रह जाता है कि इस बार उसकी बैटल किसी एट्रो पोकी मोन ट्रेयर ने ही बलकि ओरिजिनल वर्ड के पोकी मोन ट्रेयर के साथ थी और वो पोकी मोन ट्रेयर होईन चैंपियन स्टीवेन था आश और स्टीवेन मिलकर बात ही करते हैं आगे जाकर पता चलता है कि थर्ड राण में सीफोर सिफ एक ही बैटलिंग राण्ड होगा जहां पर दोने ही पोकी मोन ट्रेयर शे पोकी मोन का यूज़ करेंगे अब मैं एल किंगलर को आगे जाकर भी ट्रेयन कर सकता हूँ और फिलाल के मुझे स्टीवेन के एगेंस्ट बैडल में रिस्क नहीं लेना चाहिए ब्रॉक की बात मान कर आश पोकी मोन टेंटर जाता है और एल किंगलर के पोकी मोन को बहार निकाल कर बोलता है सौरी मैं वादा क अगर्ण क करता है यह अघली गई जोने वाली है जहाँ पर आश को मन कयन उनको यसे करना होगा एंड उसक लिए मन की आउन बलकि होईन चैंपियन स्टीवेन स्टोन है मुझे आज भी आदे कि जब लास्ट टाइम एश और स्टीवेन ने बैल करी थी पोकिमोन वर्ल चैंपेंशिप में तो वह बैटल कितनी जादा क्लोज हो गई थी इवन एक पॉइंट पर ऐसा लग रहा था कि जीतने का कोई भी च के साथ ट्रेनिंग करता है पर तब उनको एक काफ इतेज धमाके की आवास सुनाई देती है यह आवास पास के जंगल से आय थी जहां पर आश पोकिमोन कैचिंग की ट्रेनिंग करने गया था सबी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं पर बाद में उनको एक शाइनी मेड़ा क्रो पाला होता है बट किसी तरह से आश और इसके फ्रेंड्स बच जाते हैं आश बोलता है कि यहाँ पर कौन है और यह अटक किसने किया है तभी वहाँ पर स्टीवें आता है और बोलता है कि आच्छा है यह तुम हो मुझे लगा यह कोई एट्रो का वाइल्ड पोकिमोन है और बोलता है कि हा मैं यहाँ पर ट्रेइनिंग करने आया था क्योंकि तुम्में आवियस नहीं पता है होगा कि एट्रो कोकिमोन नॉर्मल क्यों से जादा स्टोंग होते हैं और ए त्रेश को नहीं पता था Metagross और Pikachu दोनों को अपनी World Championship की Battle याद थी वेलाब Ash भी अपने कुछ Pokemon को बहार निकालता है और Training करना स्टार्ट कर देता है Misty बोलते हैं कि Ash ने सिफो सिफ अपने Pikachu, Charizard और Septal को क्यों बहार निकाला है उसको अपने बागी Pokemon को भी Training देने चाहिए अब देखते ही देखते शाम हो जाती है Ash और Stephen दोनों कहीं Pokemon बहुत ज़दा थक चुके थे बट वो लोग Training करना नहीं रोक रहे थे Brock बोलता है, well guys मैं देख रहा हो कि तुम और तुमारे Pokemon दोनों ही बहुत ज़दा थक चुके हो अब हमें Rest करना चाहिए अंधेरा भी हो रहा है और अब कुछ एटरो Pokemon बहार आ जाएंगे जो कि हमारे लिए Dangerous हो सकते हैं Although Stephen और Ash और भी ज़दा ट्रेनिंग करना चाहते थे बट वो Brock की बात मानकर अपने Pokemon को Pokeball में वापस ले लेते हैं और जंगल से बाहर आते हैं रास्ते में Ash और Stephen अपने एटरो रिजन में आने की जर्णी शेयर करते हैं Stephen अपने Contest के बार में बताता है कि कैसे उसने इतने जल्दी Pokemon League में पाइडिसिपेट कर लिया वहीं पर Ash बताता है कि वो Pokemon Contest में Undefeated था जिसको सुनकर Stephen शौक रह जाता है आगे बड़े से पहले पिछले Poke Quiz के विनर्स ये रहे और आज का Question ये है कि वो कौन सा Pokemon है जिसको Mega Evolve होने के लिए Keystone या फिर Mega Stone की जरूरत नहीं है बलकि वो Heart Diamond नाम के आइटम का यूज़ करके Mega Evolve होता है अब Scene Shift होता है अगले दिन के सुबा हो चुके थी और ये वही दिन था जहाँ पर Ash और Stephen की Battle होने वाले थी यानि कि 3rd round स्टार्ट होने वाला था Ash इसके लिए बहुत ज़दा excited था क्योंकि इसके बाद वो एट्रो लीग और अपने Legendary Mythical Pokemon के और भी ज़दा करीब पहुच जाएगा Ash यल्दी उठता है और ट्रेनिंग करना स्टार्ट कर देता है इस बार वो पुरी तरह से रेडी था अपने और Brock के नए स्टार्टिजिस को यूज़ करने के लिए जिसके लिए डेफिनेटली स्टीवेन रेडी नहीं होगा टाइम बीटते जाता है और फानली Ash और इसके फ्रेंस स्टेडिया में पहुच जाते हैं थर्ड राउन स्टार्ट हो जाता है और इस बार बैटल सा और भी ज़ादा अमेजिंग होती है इसी बीच उनको एक ऐसा खान देखने को मिलता है जो कि लेजन्री और मिथिकल पोकेमों का यूज़ कर रहा था उसने सीफोसीव अपने दो पोकीमोन्स का यूज़ करके अपोनेंट को डिफीट कर दिया और उसको डिस्ट्रॉई कर दिया जो की अन्बिलीवेबल था इस बैल को देकर आश को सीनो रिजन का फ्लैश बैक भी आता है जहाँ पर आश की पोफॉरमेंस काफी अच्छी चल रही थी पर रास्ते में टोबियास आजाता है जिसके पास लेजनरी और मिथिकल पोकीमोन्स थे एंड वो अपने दो पोकीमोन्स का यूज़ करके ही आश को डिस्ट्रॉई कर देता है एंड उसका सपना तोड देता है आश काफी उसे था क्यूरियास था ये जानने के लिए किये पोकीमोन्स रहें कौन है इसमें कोई भी डाउट नी था कि आश को आगी जाकर और भी बहुत असदा स्ट्रॉंग पोकीमोन्स थे हार जाता है तो वो एट्रो लिक से एलिमिनेट हो जाएगा वेलाब आश फ्यूचर पे ज़्यादा ना फोकस करके करेंट पर फोकस करता है उसको स्टीवन के बैल कले रेडी रहना था धिरे धिरे करके बैल होते जाती है और फानली वो टाइम आ जाता है जब आश और स्टीवन की बैल होने वाली थी एस नहीं डिसाइड कर लिया था कि यह battle epic होने जा रही थी जहाँ पर दो सेम पोकीमान वर्ल के पोकीमान रेंस compete करने वाले थे एट रो लिग में आगे प्रोसीड करने के लिए referee वहाँ पर आता है और बोलता है कि यह battle six on six होने वाली है और यह सीफोसीफ एक round का match है जो भी पोकीमान रें अपोनेंट के छे पोकीमान को पहले defeat करता है वो directly आगे proceed कर जाएगा इस fight में सीफोसीफ एक ही phenomenon allowed है अब बैल को start किया जाए आश ने पहले से सोच का रखा था कि वह अपने पोकीमान निकालता है और बोलता है कि जाओ कि अख बोलता है स्टीवन तुमने शिफुमन लेज blender है तो होिनका Toy स्टीवन रिपलाय करता है कि विल सेसे मेंश को catch किये वे काफी टाइम हो चुका है और वैंने इसको अच्छी ड्रेइनिग भीहा दी है मेरे अकॉर्डिंग यह पोकीमॉन लिग के लिए पुली तरह से रेडी है इसने अल्रडी काफी सारे पोकीमॉन को डिफीट कर दिया है दो सुपर स्ट्रॉंग पोकीमॉन बैल फीड में आ चुके थी और इसमें कोई भी डाउट नहीं था कि बैल बहुत जदा इंटें अटी नहीं है?